हेलो बच्चों, myself doctor S K Saini, team zoology, team CLC। सबसे पहले मैं 2022 एस्पायरेंट को, CLC के सभी बच्चों को अग्रिम शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ कि आने वाली 17 जुलाई है, इसमें बहुत अच्छा करे और बहुत Best करे और हिंदुस्तान को टॉप करे, ये मेरी अग्रिम शुभकामनाएँ हैं। हम बच्चों आज सोल्व करने जा रहे हैं, हमारी जो दंगल की सीरीज चल रही है उसमें दंगल का पेपर नंबर 6 ZOOLOGY का आज हम सोल्व करने जा रहे हैं। दंगल बच्चों आपके लिए एक संजीवनी साबित हो रही है। जैसा हम देख रहे हैं कि दंगल भी बच्चे इतने कॉन्फिडेंट हो रहे हैं कि 680, 690, 700 मार्क्स है दंगल में वो प्राप्त कर रही है। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से उन सब बच्चों को भी यहाँ बताना चाहूँगा जो CLC के अदर जो स्टूडेंट्स हैं जो ये वीडियो देखते हैं, तो दंगल के अभी भी बच्चों 4 पेपर बाकी है, तो आप अभी भी अपने ज्ञान को, अपने नॉलेज को इस दंगल के माध्यम से इसमें और धार लगा सकते हो और आप भी एक बहुत अच्छी मेडिकल कॉलेज है वो प्राप्त कर सकते हो। इसलिए मैं उन सभी एस्पायरेंट को, सभी जो NEET के बच्चे हैं जो वीडियो देख रहे हैं, तो मैं उनसे ये कहना चाहूँगा कि आप आने वाले जो 4 दंगल के पेपर और है उनके माध्यम से आप CLC से जुड़ सकते हो और अपने नॉलेज को और आप बूस्टअप कर सकते हो इसके द्वारा और एक अच्छी मेडिकल कॉलेज प्राप्त कर सकते हो। तो बच्चों आइए हम देखते हैं कि किस प्रकार से ये दंगल के माध्यम से जो हम पेपर बना रहे हैं, CLC की जो टीम पेपर बना रही है, 8-8 10-10 लोग मिलके, फैकल्टी मिलके एक एक क्वेश्चन को यहाँ पर तैयार किया जा रहा है। और ऐसा पूर्व में भी हुआ है, इस बार भी होगा। हम ऐसे कॉन्फिडेंट के साथ में कह रहे हैं, जो दंगल में हमारे क्वेश्चंस आ रहे हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, ZOOLOGY, वो क्वेश्चंस एज इट इज आपको NEET की एग्जाम में 17 जुलाई को मिलेंगे, एज इट इज मिलेंगे, उस कंसेप्ट में मिलेंगे। तो कहीं पर आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये क्वेश्चन हमारा पढ़ा हुआ नहीं है, ये हमारा किया हुआ नहीं है। तो निश्चित तौर पे CLC के बच्चे तो नो डाउट 100% स्टूडेंट्स है वो यहाँ पर बहुत अच्छा करेंगे। और तो अभी तो हम नहीं कह सकते, लेकिन जब रिजल्ट आएगा तब इस बात को जरूर सुनना, इस बात को जरूर याद रखना कि यहाँ वीडियो नंबर 6 में हमने क्या कहा था। तो आगे बच्चों देखते हैं हम। तो हमारा ZOOLOGY का जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो क्वेश्चन यहाँ पर है, following diagram represent which type of symmetry. तो यहाँ पर टेक्सोनॉमी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ इसमें हम यहाँ पर कह रहे हैं कि कौन सा जो डायग्राम है, डायग्राम के द्वारा कैसे हम बता सकते हैं कि यहाँ पर सिमेट्री कितनी होती है। तो हमने टेक्सोनॉमी के अंदर पहला ही जो पेज है वहां पर ये डायग्राम दे रखा है, वहां पर भिन्न भिन्न प्रकार की सिमेट्री के बारे में भी बच्चों आपको बताया है, जहां पर कुछ जंतु एसिमेट्रिकल होते हैं, कुछ बायरेडिकल होते हैं, कुछ रेडियल होते हैं, कुछ बाइलेटरल टाइप के सिमेट्रिकल होते हैं यहाँ। तो यहाँ पर हम कहेंगे ये जो एनिमल है ये जो हर प्लेन से हम देखें, इस प्लेन से भी डिवाइड कर सकते हैं, इस प्लेन से भी डिवाइड कर सकते हैं, हर प्लेन से सेंटर एक्सिस से हम पास आउट करें तो यहाँ पर टू इक्वल हाल बन जाते हैं। तो ऐसी सिमेट्री बच्चों रेडियल सिमेट्री होती है। तो हमारा आंसर नंबर टू है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो इस प्रकार से एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन बना और इंपॉर्टेंट आंसर बना। इस कंसेप्ट पर यहाँ पर बच्चों हमारे क्वेश्चन यहाँ पर बनता है और इस कंसेप्ट पर बाइलेटरल पर आ सकता है, इस पर पेंटारेडियल पर आ सकता है, इस पर बाइरेडियल पर भी क्वेश्चन आ सकता है। तो इस तरीके से आप इस कंसेप्ट को तैयार रख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है, which one is unisexual animal, कौन सा एक लिंगी प्रकार का यहाँ पर जंतु है, ये ध्यान रखिए यहाँ बच्चों। एक लिंगी जंतु का मीनिंग है यहाँ, एक लिंगी जंतु कौन सा है, तो इसमें हम देखेंगे, इसमें जंतु बच्चों देखिए कुछ एक लिंगी होती है, कुछ द्विलिंगी होती है, कुछ यहाँ पर है त्रिलिंगी या हम कह सकते हैं कि यूनिसेक्सुअल प्रकार के, कुछ बाइसेक्सुअल प्रकार के जंतु होती है। तो यूनिसेक्सुअल और बाइसेक्सुअल जंतु किस प्रकार से आप देखिए किस प्रकार से यहाँ पर है उपस्थित है, किस प्रकार से यहाँ पर काम करेंगे, तब हम कहेंगे कि यूनिसेक्सुअल मिलेंगे एक सेक्सुअल, बाइसेक्सुअल मिलेंगे यहाँ पर टू प्रकार के सेक्सुअलिटी यहाँ पर पाई जाती है, इसको हम कहेंगे बाइसेक्सुअल। और यूनिसेक्सुअल जहाँ पर एक ही प्रकार की सेक्सुअलिटी होती है उनको हमें यूनिसेक्सुअल कहेंगे। तो आपसे कहे कि कौन सा एक लिंगी जंतु है, तो हमने हमारी एनसीईआरटी में कई प्रकार के ऐसे जंतु यहाँ पर पढ़े हैं, एक लिंगी जंतु में और द्विलिंगी जंतु में हमने पढ़ा है। तो फेरिटीमा पोस्तुमा जिसमें नर जननांग और मादा जननांग एक ही जंतु के अंदर होता है। नेरीज जो यहाँ पर है ध्यान रखिए यूनिसेक्सुअल है, इसलिए हमारा ये आंसर है, हम कर नहीं सकते। ये एक यहाँ पर है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो इसमें हम देखते हैं कि कौन सा हमारा आंसर होगा। आंसर के अंदर है टीनोप्लेना और ओरिलिया की बात करें, टीनोप्लेना ध्यान रखें ये यहाँ पर है किस ग्रुप का जंतु है, टीनोप्लेना जंतु है यहाँ पर है टीनोफोरा का जंतु है। ओरिलिया किसका जंतु है यहाँ पर, ओरिलिया बच्चों यहाँ पर आपको पता है सिलेंट्रेटा का एनिमल है यहाँ, इसके अंदर सिमेट्री कौन सी होती है, रेडियल प्रकार की सिमेट्री होती है, लेकिन बात यूनिसेक्सुअल की की गई है यहाँ, तो ये यूनिसेक्सुअल की बात की गई है। कुछ मैंने कहा बाइसेक्सुअल, कुछ यूनिसेक्सुअल, तो ये यूनिसेक्सुअल नहीं है, ये यूनिसेक्सुअल नहीं है। तो पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना और फ्रॉग ये बच्चों यहाँ पर यूनिसेक्सुअल है, एक लिंगी प्रकार की ये जंतु है, इसलिए हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। कुछ बाइसेक्सुअल आते हैं, कुछ यूनिसेक्सुअल आते हैं, तो इसे मोनोसियस और डायोसियस भी कह सकते हैं। मोनो मीन्स दोनों, दोनों, दोनों ऑर्गन, दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एक ही एनिमल में होते हैं, उनको मोनोसियस कहेंगे। और जहां पर दोनों रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है वो भिन्न भिन्न एनिमल के अंदर होते हैं, उनको हम बाइसेक्सुअल कहेंगे। मोनो एक एग्जांपल एक बता सकता हूं, एक ट्रिक बता सकता हूं, ध्यान रखिए यहाँ पर पी सी सी, ध्यान रखिए पी सी सी पी, या P C, P for Priyanka Chopra, Priyanka Chopra, P for Porifera, Coelenterata, Ctenophora और प्लेटीहेलमिन्थीज, ये सब क्या होंगे, मोनोसियस होंगे। ध्यान रखने की इंपॉर्टेंट ट्रिक है, आपको ध्यान रखिए, ये सब क्या होंगे, मोनोसियस होंगे, बाकी सब है डायोसियस होंगे। एक ट्रिक में सबके एग्जाम्पल हम यहाँ पर बता सकते हैं। ऐसे एक जनरली हम इस ट्रिक को यूज करते हुए आंसर बता सकते हैं। तो यहाँ पर इस केस के अंदर आंसर क्या होगा बच्चों, पेरीप्लेनेटा और अमेरिकाना इसका एक Best आंसर है। इसके बाद में नेक्स्ट हम देखें, यहाँ नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर है थर्ड है 103 के अंदर हम यहाँ पर जाइए, 103 के अंदर है बच्चों क्वेश्चन कह रहा है निम्न कौन सा संघ है, कौन सा संघ है इसके अंदर है, यहाँ पर कहेंगे किस संघ में 103 में कौन सा संघ पोरीफेरा से संबंधित नहीं है, ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following does not belong to the phylum Porifera. तो साइकोन बच्चों आपको पता है कि ये पोरीफेरा से बिलोंग कर रहा है, स्पॉन्जिला बिलोंग कर रहा है और you Spongia यहाँ पर बिलोंग कर रहा है। तो हमारा आंसर होगा यहाँ पर टू नंबर, दो नंबर ओबिलिया। ओबिलिया सिलेंट्रेटा का एनिमल है, पोरीफेरा का नहीं है। ओबिलिया एक इंपॉर्टेंट एनिमल है, मेटाजेनेसिस शो कर रहा है। मेटाजेनेसिस का मीनिंग है यहाँ पर पोलिप और मेडुसा अवस्था का Best एग्जाम्पल है मेटाजेनेसिस का, कौन है यहाँ पर, ओबिलिया है। ध्यान रखिए सिलेंट्रेटा का ये क्वेश्चन आ सकता है कि अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन या मेटाजेनेसिस शो करने वाला एनिमल कौन सा है, एक पॉलिप स्टेज, एक मेडुसा स्टेज है, अल्टरनेट जनरेशन के रूप में पाई जाती है, तो ये ओबिलिया के अंदर होती है। बट यहां पर क्वेश्चन पूछा है आपसे फाइलम या पोरीफेरा से कौन बिलोंग नहीं कर रहा, तो आंसर आएगा हमारा ओबिलिया बिलोंग नहीं कर रहा। इसके बाद में नेक्स्ट हम देखें क्वेश्चन नंबर है फोर के अंदर देखें तो locomotion of eight ciliary comb plate found in the, तो एट सिलियरी कॉम्ब प्लेट आठ कॉम्ब प्लेट है वो किसके अंदर पाई जाती है और लोकोमोशन के द्वारा ये लोकोमोशन की क्रिया में हेल्पफुल है। तो हम देखेंगे ये टिनोफोरा का करेक्टर है बच्चों, ध्यान रखिए। आठ कॉम्ब प्लेट जिसमें सीलिया पाई जाती है, सीलिएटेड होती है और जंतु इसको लोकोमोशन में स्विमिंग करने में यहाँ पर हेल्पफुल है, करता है, यूज करता है। तो इसमें ओरिलिया नहीं होगा, टिनोफोरा ये संघ का नाम है, ये हो जाएगा। टीनिया प्लेटीहेलमिन्थीज का है, नेरिज एनलिडा का है, ये नहीं होगा। तो आंसर नंबर टू इसके अंदर बच्चों यहाँ पर हो जाएगा, दो नंबर आंसर इसमें करेक्ट आंसर। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर फाइव देखें कि यहाँ फोर डायग्राम दे रखे, identify the animal given the figure A B C D and select the right option about the them. A B C D या फोर ऑप्शन है, फोर ऑप्शन में हम देखेंगे कि किस प्रकार से, किस प्रकार से हाँ सॉरी स्क्रीन मिस हो गई थी। Identify of the animal given in the figure A B C D and select the answer. तो इसमें हम यहाँ देखें कि किस प्रकार से इसके अंदर है आइडेंटिफाई करेंगे। एनिमल नंबर एक आपको पता है यहाँ पर नेरीज है, एनिमल नंबर दो यहाँ पर पाइला है, एनिमल नंबर तीन यहाँ पर स्टारफिश है, एनिमल नंबर चार यहाँ पर बेलनोग्लोसस है। तो अब देख सकते हैं Nereis, Pila, starfish and Balanoglossus है। तो आपके पास में आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर चार नंबर आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम यहाँ देख सकते हैं फोर नंबर आंसर इसका हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट सिक्स नंबर हम देखें, यहाँ सिक्स नंबर के अंदर है हम देखें तो सिक्स नंबर में बच्चों देखिएगा, सिक्स नंबर कह रहा है निम्न कौन सा युग सुमेलित नहीं है, which of the following pair is not match correctly. एक इंपॉर्टेंट है, फिजियोलॉजी का क्वेश्चन है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर ईसीजी मशीन की बात की गई है। ईसीजी मशीन कह रहा है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ एंड इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। अब हमें नहीं पता, हमें पता है कि ईसीजी मशीन अलग चीज है और ईसीजी अलग चीज है, दोनों ही अलग है। तो ये मशीन कह रहा है कि ये इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ को भी ईसीजी मशीन कहते हैं और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम को भी ईसीजी मशीन कहते हैं, ऐसा नहीं कहते हैं। तो ये हमारे पास में ये क्या कह रहा है, करेक्टली पूछ रहा है, नोट करेक्ट पूछ रहा है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। मे बी पी वेव आपको पता है डीपोलराइजेशन ऑफ द एट्रियम आपका करेक्ट आंसर है। Q R S complex depolarization of the ventricle, ये बात भी सही है। ECG graphical representation of the electrical activity, ये बात भी सही है। तो हम आंसर नंबर वन यहाँ पर देंगे, यहाँ करेक्ट आंसर है। बट ये क्या स्टेटमेंट रॉन्ग है, क्योंकि रॉन्ग स्टेटमेंट आपसे यहाँ पर पूछा गया है, इसलिए हमारा ये क्वेश्चन है वो राइट हो जाएगा। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर एक सौ सात की बात करें हम नेक्स्ट कि which type of mouth part are found in the cockroach. Cockroach के अंदर माउथ पार्ट होता है उसका प्रकार क्या है बच्चों? इंसेक्ट में भिन्न भिन्न प्रकार के माउथ पार्ट होते हैं, लेकिन हम केवल कॉकरोच हमारे सिलेबस में है तो कॉकरोच की बात करेंगे तो biting and chewing type of mouth part है, जो केवल फूड को बीट करता है फिर उसको च्यू करता है, तो ऐसे माउथ पार्ट को हम कहेंगे बीटिंग और च्यूइंग टाइप। जितने भी माउथ पार्ट है वो सब काइटिनस टाइप के माउथ पार्ट है, या इसमें हम लेब्रम, लेबियम, हाइपोफेरिंक्स से ये अनपेड होते हैं और मैंडिबल और मैक्सिला जो प्लेट है वो पेड स्ट्रक्चर है। तो इस प्रकार से पेड और अनपेड भी हम इस क्वेश्चन के द्वारा हम पढ़ सकते हैं। तो इसके बाद में इसमें आंसर नंबर वन ही यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ की बात करें, ये भी एक बहुत अच्छा यहाँ पर क्वेश्चन है। इसमें आपसे पूछा गया है डाइजेशन से रिलेटेड है, माउथ और बक्कल कैविटी से यहाँ पर रिलेटेड क्वेश्चन है ये। तो इसके अंदर है बक्कल कैविटी से रिलेटेड हम देखेंगे तो किस प्रकार से यहाँ पर हमने टीथ की स्ट्रक्चर आपसे पूछी है कि टीथ की स्ट्रक्चर कैसी होती है, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ बताया। टीथ की स्ट्रक्चर हमारे अंदर हमें पता है, टीथ की स्ट्रक्चर जो है और diagram showing the arrangement of the different type of the teeth in the jaw on one side and the socket on the other side, identify A B C D. तो ए क्या है, ए बच्चों यहाँ पर इंसाइजर, बी यहाँ पर केनाइन, सी प्रीमोलर और डी यहाँ पर मोलर, मोलर, प्रीमोलर, केनाइन और इंसाइजर। तो यहाँ हम इसमें अंदर देख सकते हैं इंसाइजर क्या है, यहाँ पर इंसाइजर इसके अंदर भी है लेकिन बी केनाइन भी है, सी यहाँ पर प्रीमोलर भी है और डी यहाँ पर मोलर है। इसमें देखें इंसाइजर, केनाइन, मोलर और प्रीमोलर, तो ये हमारा गलत हो जाएगा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर 108 नंबर क्वेश्चन में करेक्ट आंसर हमारा 1 नंबर ऑप्शन है, ये हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसलिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इस प्रकार का क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है एग्जाम में, इसलिए हमारे लिए और इंपॉर्टेंट बन जाता है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है 109 में हम देखें यहाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी डाइजेशन से रिलेटेड है। Which is group of end product of the carbohydrate digestion. Carbohydrate का डाइजेशन हो रहा है हमारे शरीर में, बक्कल कैविटी से स्टार्ट होता है, फिर इसके बाद में डाइजेशन होता है यहाँ पर स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, स्मॉल इंटेस्टाइन में ड्यूोडेनम के अंदर होता है। बक्कल कैविटी में स्टार्च का डाइजेशन स्टार्ट होता है, 30% डाइजेशन यहीं पर होता है स्टार्च का, और 70% डाइजेशन है वो पेनक्रियाटिक एमाइलेज के द्वारा स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर हो रहा है। तो अब इसका पूछा है कि एक पॉलीसेकेराइड है उसको डाइसेकेराइड है मोनोसेकेराइड के अंदर बदला, बदला जाता है, तो कौन-कौन से ऐसे यहाँ पर प्रोडक्ट है जो ए, हम कह सकते हैं कि या मोनोसेकेराइड या सिंपल कार्बोहाइड्रेट के रूप में बनते हैं। तो देखिए ग्लूकोज हमारा है, ग्लैक्टोज ध्यान रखें ये भी एक इंपॉर्टेंट है कार्बोहाइड्रेट है, फ्रुक्टोज है, सुक्रोज ध्यान रखें सुक्रोज की बात की है, सुक्रोज एक डाइसेकेराइड है इसलिए नहीं होगा, ग्लूकोज है, ग्लैक्टोज है, लेकिन माल्टोज एक डाइसेकेराइड है इसलिए नहीं होगा, फ्रुक्टोज है, स्टार्च नहीं है इसलिए नहीं होगा। तो हमारा ऑप्शन नंबर 1 है यहाँ ध्यान रखिए करेक्ट आंसर है। तो इस क्वेश्चन के अंदर क्वेश्चन नंबर है 109 है, इसमें फर्स्ट आंसर है वो हमारा करेक्ट आंसर है। तो ये बात आपके समझ में आई होगी। इस तरीके के क्वेश्चन भी यहाँ पर पूछे जाते हैं, तो इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन नंबर 110 में कह रहा है कि which of the following is correct about the endocrine gland है। एंडोक्राइन ग्लैंड के रिस्पेक्ट में यहाँ पर पूछा है, तो एंडोक्राइन ग्लैंड में कौन सा यहाँ पर करेक्ट आंसर है, तो हम कहेंगे these are ductless gland, endocrine gland ductless होती है, तो ये करेक्ट आंसर है। Their secretion are called hormone, ये बात भी करेक्ट है। यहाँ endocrine gland release hormone into the blood and transport to the distantly located target organ, ये बात भी हमारी करेक्ट है। Invertebrate possess very simple thyroid gland with many hormones, ये बात कही है, ध्यान रखिए इन्वर्टिब्रेट्स के अंदर, इन्वर्टिब्रेट के अंदर कोई थायराइड ग्लैंड नहीं होती है, ये कह रहा है थायराइड ग्लैंड होती है, सिंपल प्रकार की होती है और हार्मोन रिलीज करती है। तो आपके पास में A correct, B correct, C correct, D incorrect है यहाँ, तो करेक्ट पूछा है यहाँ, करेक्ट हमारा आंसर हो जाएगा A B C, option number 1 यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर है ये, तो इसलिए ये भी हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें वन वन यहाँ one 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 triple one number question यहाँ देखें तो इसमें देखेंगे एक डायग्राम दे रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम दे रखा है, एक सेल का डायग्राम दे रखा है जिसमें ये सेल मेम्ब्रेन बनाई है, यहाँ पर न्यूक्लियस बताया गया है। इस सेल मेम्ब्रेन के अंदर आपसे पूछे कि किस टाइप से यहाँ हार्मोन वर्क कर रहा है, तो इसमें आप देखिएगा यहाँ पर कोई ए प्रोडक्ट है, ये ए प्रोडक्ट है या कोई भी हार्मोन है, ये अंदर डायरेक्ट आता है, कहाँ न्यूक्लियस के अंदर आ रहा है, न्यूक्लियस में किसी कॉम्प्लेक्स के साथ में, रिसेप्टर के साथ में जुड़ रहा है। इसका मीनिंग ये है इंट्रासेलुलर और जीन लेवल पर वर्क करने वाला हार्मोन है ये। तो कौन सा हार्मोन है जो यहाँ जीन लेवल पर वर्क कर रहा है? तो हमें पता है बच्चों, आपको पता है स्टेरॉइड नेचर के हार्मोन और थायराइड हार्मोन जो होते हैं, T three hormone, T four hormone, वो इसी नेचर के होते हैं। तो एंड्रोजन यहाँ पर ऑप्शन है, लेकिन एफएसएच ये नहीं है, तो लॉन्ग हो गया। कोर्टिसोल यहाँ पर पॉसिबल है, थायरोक्सिन भी है, एंड्रोजन भी है, एस्ट्रोजन है लेकिन थायरोक्सिन है, पीटीएच नहीं है, कोर्टिसोल है, एडीएच नहीं है, थायरोक्सिन है। इसलिए हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, वन नंबर ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। एंड्रोजन जो मेल हार्मोन है, FSH, sorry two number answer है, सॉरी टू नंबर आंसर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें एफएसएच और एलएच है वो ग्लाइकोप्रोटीन हार्मोन है, यहाँ पर डायरेक्ट इसके अंदर एक्ट नहीं होता, इसके रिसेप्टर क्या होते हैं बाहर की साइड में होते हैं, इसलिए हमारा आंसर क्या होगा टू, कोर्टिसोल, थायरोक्सिन और एंड्रोजन, ये हम कह सकते हैं कि हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर 112 में हम देखें, 112 नंबर क्वेश्चन है, इसमें हम चलेंगे तो आप देखिएगा 112 में कह रहा है कि match the following in column one with the function in the column second and choose the correct option. Column matching करनी है, तो ये भी हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और कंसेप्चुअल क्वेश्चन है बच्चों। इस प्रकार का एग्जामिनर क्वेश्चन बनाता है, एम्फेसिस रहता है, तो एम्फेसिस करता है इस प्रकार के क्वेश्चन को। ये कह रहा है कि हार्मोन दे रखा है vasopressin, ACTH, oxytocin, prolactin, ICSH. ऐसे दूसरी साइड में यहाँ पर फंक्शन दिया गया है, स्तंभ दो में फंक्शन दिया गया है, आपको हार्मोन और उसके कार्य को मिलान करना है। ऐसे क्वेश्चन सोल्व करो तो बच्चों आप क्या करोगे, पहले देखोगे वैसोप्रेसिन का क्या काम है। वैसोप्रेसिन एक एडीएच हार्मोन का दूसरा नाम है। यहाँ वैसोप्रेसिन यहाँ देखिएगा हम कहेंगे स्टिमुलेट यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन नहीं, टेस्टोस्टेरोन प्रोडक्शन नहीं, एंटी डायूरेसिस हार्मोन है बिल्कुल, तो एक का सी हो जाएगा। एसीटीएच का क्या काम है, ACTH hormone adrenal cortex stimulation का काम कर रहा है। एड्रिनल कॉर्टेक्स में थ्री रीजन है, जोना ग्लोमेरुलोसा, पेसिकुलेटा, रेटिकुलेटा। तो जोना यहाँ ग्लोमेरुलोसा है उसको एसीटीएच एक्टिवेट नहीं करेगा, उसको रास सिस्टम एक्टिवेट करता है, ये ध्यान रखिए। लेकिन ये दूसरा पार्ट है, एक दूसरा पार्ट है एड्रिनल कॉर्टेक्स का और तीसरा पार्ट एड्रिनल कॉर्टेक्स का है, ये पार्ट एक्टिवेट करेगा एसीटीएच, इसके रेगुलेशन में रहता है। तो बी के पास में ई आ जाएगा यहाँ पर। ऑक्सीटोसिन का काम बच्चों है कॉन्ट्रैक्शन करना। कॉन्ट्रैक्शन किसमें, मेल और फीमेल दोनों में ऑक्सीटोसिन वर्क करता है, ध्यान रखिए। आप कई बार ऑक्सीटोसिन का वर्क है केवल फीमेल में बता देते हो, फीमेल में तो इसके एक्स्ट्रा वर्क है ही, लेकिन मेल में भी काम करता है, फीमेल में भी काम करता है, दोनों में कॉमन वर्क है। जनरली वर्क क्या करेगा, तब हम कहेंगे यहाँ smooth contraction of the smooth muscles. हमारी जो स्मूथ मसल्स है, मेल स्मूथ मसल्स और फीमेल स्मूथ मसल्स, इसको यहाँ पर रेगुलेट करता है, इसको कॉन्ट्रैक्शन करवाने में सहायक है। लेकिन specific condition in the female, female के अंदर स्पेसिफिक कंडीशन कब, जब बेबी बर्थ होता है तो विगर से यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन करवाएगा। आफ्टर बर्थ हमारे जो मेमोरी ग्लैंड है उस मेमोरी ग्लैंड की जो एल्वियोलाई है उसे कॉन्ट्रैक्ट करा के ejection of the milk, milk को बाहर निकालेगा, मिल्क को निष्कासित करवाएगा। तो इसे मिल्क निष्कासित कराने वाला हार्मोन, बेबी को जन्म दिलवाने वाला हार्मोन भी कहते हैं यहाँ। तो ध्यान रखिए कि दोनों में एक नॉर्मल फंक्शन करता है स्मूथ मसल्स कॉन्ट्रैक्शन का, फीमेल में ये एक्स्ट्रा वर्क करता है। तो ये इसलिए ऑक्सीटोसिन है यहाँ पर स्टिमुलाई यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन, तो इसमें ए आ जाएगा। प्रोलैक्टिन का काम क्या है यहाँ पर है stimulate of the milk production, इसके अंदर यहाँ पर डी आ जाएगा। ई आई सी एस एच है, आई सी एस एच हार्मोन है, यहाँ कौन सा है इंटरस्टिशियल सेल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, जो हमारी लीडिंग सेल को एक्टिवेट करेगा, और लीडिंग सेल को एक्टिवेट करेगा तो टेस्टोस्टेरोन प्रोडक्ट होगा आई सी एस के द्वारा टेस्टोस्टेरोन, तो इसमें आ जाएगा बी। तो सी ई है ए डी बी, सी यहाँ पर इसमें देखिए सी ई सी ई ए डी बी, तो हमारे पास में ऑप्शन नंबर दो जो है इसके अंदर इस प्रकार की मैचिंग हो रही है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इसमें आंसर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसके द्वारा हम कर सकते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह में हम देखें तो डायरेक्ट हम कर सकते हैं। यहाँ कह रहा है कि the option one number transmit impulse from tissue organ to the CNS and the second missing transmit regulatory impulse from the CNS to the peripheral tissue. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। ये यहाँ कह रहा है कि the transmit impulse from tissue to organ, tissue organ to the CNS, organ से सीएनएस की तरफ पे जो ट्रांसमिट करता है क्या इंपल्स, उन नर्व को क्या कहेंगे, ऑर्गन से सीएनएस, तो अफरेंट नर्व है। और फिर कह रहे हैं कि सीएनएस से ऑर्गन की तरफ आता है तो इफरेंट नर्व है यहाँ पर, तो अफरेंट फाइबर और इफरेंट फाइबर होगा, ये तीन नंबर के अंदर है, तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर थर्ड नंबर आंसर यहाँ पर हो जाएगा। तो ये इस प्रकार से हम आंसर नंबर थर्ड दे सकते हैं एक सौ तेरह में। एक सौ चौदह में हम देखें तो the resting condition of the outer surface of the axonal membrane possess A while its inner surface become B and therefore is C. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही उम्दा क्वेश्चन बनाया गया है ये एग्जामिनर। और ये बच्चों मैं आज श्योर कर रहा हूँ, आज यहाँ पर देखिए डेट क्या है, आज डेट है आज डे संडे है, अगले संडे को ये क्वेश्चन आपको ठीक इसी तरीके का क्वेश्चन मिलेगा, मैं ये गारंटी के साथ दावा करता हूँ इस कंसेप्ट पे आपको क्वेश्चन मिलेगा। इसलिए ये कंसेप्ट बहुत ही अच्छा कंसेप्ट आप ध्यान रखें यहाँ। तो ये कोई भी एक मेम्ब्रेन की बात कर रहा है, एक मेम्ब्रेन आप जानते हो, कोई भी एक मेम्ब्रेन की बात कर रहा है, उसमें ट्रांसमिशन हो रहा है तो कैसे हो रहा है, इन रेस्टिंग कंडीशन। यहां पर कंडीशन भी दे दी, resting condition, outer surface of the axonal membrane possess a outer surface है ये मेम्ब्रेन है, इसके ऊपर की साइड में क्या होगा, यहाँ positive ion due to sodium ion, positive charge है ड्यू टू सोडियम आयन, अंदर की साइड में क्या होगा, यहाँ पर है negative charge due to negative protein, यहाँ बाहर की साइड में पॉजिटिव चार्ज, अंदर की साइड में नेगेटिव चार्ज, इनके बीच में पोटेंशियल डेवलप होगा। इस पोटेंशियल को हम क्या कहेंगे, यहाँ पर रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल कहेंगे। और उस स्टेज में मेम्ब्रेन क्या होगी, यहाँ पर पोलराइज स्टेज होगी यहाँ पर। तो हमारा आंसर यहाँ हो जाएगा इसमें A positive charge, B inner surface कह रहा है negative charge and C is a polarise stage. तो यहाँ हम कहेंगे ए पॉजिटिव चार्ज कहाँ है, A positive charge, B negative charge और सी पोलराइज दिया है। इसमें A positive charge, B negative, D polarise इसलिए नहीं होगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, इस केस के अंदर है, हम यदि आंसर यहाँ पर डिक्लेयर करें तो आपके पास में पॉजिटिव चार्ज, नेगेटिव चार्ज और पोलराइज चार्ज, आंसर नंबर टू है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये पोलराइज स्टेज है, यदि स्टेज डीपोलराइज हो जाए, क्वेश्चन फिर बना, यदि स्टेज डीपोलराइज हो जाए तो पॉजिटिव चार्ज अंदर चले जाएंगे, पॉजिटिव चार्ज अंदर चले जाएंगे और अंदर जाते ही बाहर से मेम्ब्रेन नेगेटिव चार्ज हो जाएगी। इसको हम क्या कहेंगे, अंदर क्यों जाएंगे, डीपोलराइजेशन के समय हमारे जो sodium voltage gated channel, very, फिर मैं एक बार दोहरा रहा हूं, सोडियम वोल्टेज गेटेड चैनल तभी खुलते हैं जब यहाँ मेम्ब्रेन डीपोलराइज हो रही है, या हम कह सकते हैं थ्रेशोल्ड वैल्यू स्थापित हो गई है, तब ये मेम्ब्रेन को, ये चैनल खुलेंगे, चैनल खुलेंगे सोडियम अंदर जाएंगे, मेम्ब्रेन को डीपोलराइज करेंगे, उस समय एक्शन पोटेंशियल स्थापित होगा। तो ये दो तीन बातें, दो तीन कंसेप्ट यहाँ पर बनते हैं, तो ये बच्चे आप समझ पाए होंगे। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 115, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर which of the following statement is are not correct with the respect to platelet. हमारे ब्लड के अंदर जो पटलिकाणु या प्लेटलेट्स पाई जाती है उसके रेस्पेक्ट में ये स्टेटमेंट दिए गए हैं यहाँ पर। तो प्लेटलेट्स का कौन से चार जो करेक्टर है वो कौन से करेक्टर प्लेटलेट्स की नहीं है, इससे संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन है। तब देखिएगा फर्स्ट ऑप्शन दिया है यहाँ पर are cell fragment produce from megakaryocytes, meaning है मेगाकैरियोसाइट से इन कोशिका के टुकड़े बनते हैं। तो ये बच्चों आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है, मतलब प्लेटलेट का एक करेक्टर है यहाँ, कहने का मीनिंग एक स्टेटमेंट आपका यहाँ पर राइट स्टेटमेंट है, आंसर नहीं है, स्टेटमेंट राइट है। फिर नंबर दो, blood normally contain one lakh fifty thousand to three lakh fifty thousand M M.
या रक्त में सामान्यतः एक लाख पचास हजार से तीन लाख पचास हजार प्रति एम एल होती है। तो इसका मीनिंग ये कह रहा है कि हमारा यहाँ प्लेटलेट से रिलेटेड करेक्टर देखें तो इन करेक्टर में हम कहेंगे नंबर की बात कर रहा है, तो नंबर है बच्चों यहाँ एक लाख पचास हजार या one lakh fifty thousand to three lakh fifty thousand M M per cubic. क्या होता है हमारा पर एम एम, ध्यान रखें एम एम पर क्यूबिक और M M power minus three, ये हमारा ऑप्शन होता है। तो ये होता तो हमारा राइट आंसर होता, तो इसलिए ये स्टेटमेंट आपका रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, ये स्टेटमेंट आपका यहाँ पर रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, ध्यान रखें यहाँ। इसके बाद में थर्ड स्टेटमेंट हम देखें यहाँ, release a variety of the substance which involve in the clotting factor. कई प्रकार के पदार्थ स्रावित करती है जिससे अधिकांश रक्त के स्कंदन में यहाँ पर सहायक है। बिल्कुल यहाँ थ्रोम्बोप्लास्टिन जो फैक्टर थर्ड है वो स्रावित करती है, अन्य कई पदार्थ भी स्रावित करती है जो रक्त स्कंदन की क्रिया में यहाँ पर सहायक है। तो आपका ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर राइट स्टेटमेंट है। इसके बाद में स्टेटमेंट फोर दे रहा है, an increase in their number will lead to the excessive loss of blood from the body. तो ये बात यह कह रहा है कि इनकी संख्या में वृद्धि के कारण शरीर से अधिक रक्त स्राव हो जाता है। तो बच्चों ऐसा नहीं होता, प्लेटलेट का काम है यहाँ पर फैक्टर थर्ड स्रावित करके रक्त स्कंदन को रोकना, ब्लड के प्रवाह को रोकना, ये काम यहाँ पर प्लेटलेट का है। तो ये भी हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया। तो इस केस में हम कहेंगे स्टेटमेंट बी हमारा गलत है, स्टेटमेंट डी हमारा गलत है, तो रॉन्ग स्टेटमेंट है। और ये यहाँ पूछा है statement are not correct है, not correct में हमारा हो जाएगा बी और डी आर नॉट करेक्ट है। तो इस केस में हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों, ध्यान रखें कौन सा answer number two, option number two B and D statement है जो एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। और क्वेश्चन यदि पूछ लेता है यहाँ पर करेक्ट की बात कहता तो ए और सी हमारा करेक्ट होता, तब आंसर एक हो जाता। कब? यदि क्वेश्चन करेक्ट पूछता, लेकिन यहाँ क्या पूछा है, इनकरेक्ट पूछा है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो गया, two is a correct answer. तो ये बच्चों बहुत अच्छी तरह आपके ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो इसके बाद में नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर, इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 116 में देखें, which is correct about joint diastole. Heart का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जॉइंट डायस्टोल में हम कहेंगे हमारे पास में एक आलिंद, दो आलिंद, फिर एक नीले, दो नीले, दो दो नीले है। जॉइंट डायस्टोल में दाएं आलिंद में जितनी भी यहाँ पर शिराएं खुलती है, अग्र महाशिरा, पश्च महाशिरा, उसका रक्त आएगा। बाएं आलिंद में यहाँ पर है पल्मोनरी वेन का रक्त आएगा, शुद्ध रक्त आएगा। ये रक्त डायरेक्ट है कहां पर आएगा? नीले में आएगा, डायरेक्ट नीले में आ रहा है। उस समय हमारे एवीवी वॉल्व जो है वो खुले रहते हैं। तो ये बात यहाँ पर कह रहा है कि which is correct about the joint diastole, bicuspid and tricuspid valve are open. यही बात कर रहे हैं एवीवी, बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड का मीनिंग एवीवी ये ओपन है, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वन नंबर। ये करेक्ट ही पूछा है, बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड क्लोज तो रॉन्ग हो गया, AV valve and semilunar valve close गलत हो गया, semilunar valve are open only यहाँ, तो हमारा answer number one is correct answer है। तो ये यहाँ पर 116 बता सकते हैं। 117 बच्चों ये एक फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है। 117 नंबर क्या कहना चाह रहा है? ये कह रहा है कि दिया गया चित्र वायु कुपिका और उसकी रक्त कोशिका के अनुप्रस्थ काट को प्रदर्शित करता है, जिसमें नामांकित चित्र ए बी सी डी संयुक्त होकर एक विसरण झिल्ली बनाती है। ए बी सी क्या है? तो ए बी और सी। ए क्या है बच्चों? ये झिल्ली जो होती है वो एल्वियोलर वॉल होती है, तो एल्वियोलर एपिथेलियम। बी यहाँ पर बेसमेंट मेम्ब्रेन नहीं, गलत है ये, तो ये हमारा गलत हो गया। दो नंबर कह रहा है ए एंडोथीलियम गलत, इसके बाद में दो भी गलत। सी कह रहा है एल्वियोलर एपिथेलियम सही, बी बेसमेंट मेम्ब्रेन सही, और सी कह रहा है यहाँ पर एंडोथीलियम ऑफ ब्लड कैपिलरीज, ये करेक्ट आंसर है। तो हमारा थर्ड आंसर है वो करेक्ट हो जाएगा, तो फोर्थ देखने की जरूरत ही नहीं है, ये बेसमेंट मेम्ब्रेन है, ये रॉन्ग हो गया। तो ये भी एक स्ट्रक्चरली क्वेश्चन था, तो ये भी हम कह सकते हैं कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद में अगला क्वेश्चन बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बच्चों, इस पर क्वेश्चन आएगा ही आएगा, गांठ बांध ले इस क्वेश्चन को। ये क्या कहना चाह रहा है कि respiratory chemosensitive area is a highly sensitive for. हमारे शरीर में कुछ ऐसे कीमोसेंसिटिव एरिया है जो ब्रीदिंग करवाते हैं, वो किसके प्रति सेंसिटिव होते हैं तब ध्यान रखें, हमेशा ध्यान रखें। हमारे एक तो मेडुलरी रिदमिक एरिया है, मेडुलरी रिदमिक एरिया, दूसरा हमारे अंदर कैरोटिड आर्टरी, तीसरा एओर्टिक आर्टरी। ये तीन ऐसी जगह है जो कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन आयन की सांद्रता जैसे जैसे बढ़ती है वैसे वैसे ये एक्टिवेट होंगे, ब्रेन को मैसेज देंगे ब्रीदिंग करवाने के लिए। तो शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन मात्रा इसकी अमाउंट बढ़ेगी बढ़ेगी तो ये एरिया इस केमिकल की पहचान करेंगे कि शरीर में इसकी क्वांटिटी इंक्रीज हो रही है। इसलिए ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है यहाँ, किसके लिए? कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन। ऑक्सीजन के लिए इनसिग्निफिकेंट है, हमारे अंदर ऑक्सीजन के लिए कोई रिसेप्टर नहीं है, ब्रीदिंग के लिए एक आवश्यक गैस है, लेकिन रिसेप्टर हमारे शरीर के अंदर नहीं है। तो ये बच्चों गांठ बांध ले, यहाँ पर NEET 2022 इस कंसेप्ट पर 100% ये क्वेश्चन आएगा। ये इस कंसेप्ट पर ये किसी न किसी तरीके से आ सकता है। ये इस तरीके से हम ऑक्सीजन डिसएसोसिएशन कर्व का आ सकता है कि लेफ्ट शिफ्ट या राइट शिफ्ट है, CO2 और हाइड्रोजन आयन इंक्रीज हो जाए तो कर्व कहाँ शिफ्ट होगा?
राइट शिफ्ट होगा, डिक्रीज हो जाए तो कर्व कहाँ शिफ्ट होगा, लेफ्ट शिफ्ट होगा। L for lung, L for left shift है, लंग की कंडीशन है वहां पर लेफ्ट शिफ्ट, और टिश्यू की कंडीशन है वहां पर राइट शिफ्ट। ऐसे ही याद रखें तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है 119 नंबर क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ 119 नंबर यहाँ पर कह रहा है कि read the following statement and find out the correct statement. ये मसल्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, इस बार मसल्स का क्वेश्चन आएगा, ये देख लेना आप। ये कह रहा है कि sliding filament theory state that the contraction of a muscles fibre take place by a sliding of the thick filament over the thin filament. ये कह रहा है हमारा जो मसल्स, ये हमारा थिक फिलामेंट है, इसके ऊपर यहाँ पर है मायोसिन, थिक फिलामेंट होता है मायोसिन का, ये यहाँ पर थिन फिलामेंट है, एक्टिन का बना हुआ है। तो ये कह रहा है कि मायोसिन एक्टिन के ऊपर ओवरलैप रहता है, ऐसा नहीं है या मायोसिन पर एक्टिन रहता है, तो इसलिए हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया है यहाँ पर। फिर कह रहे हैं muscles contraction is initiate by the signal sent by the CNS via sensory neuron. माना कि हमारा ब्रेन सीएनएस है, इससे सिग्नल आएगा मसल्स को, यहाँ पर मसल्स के पास में, लेकिन ये कौन सा न्यूरॉन है, मोटार न्यूरॉन होता है, सेंसरी न्यूरॉन नहीं होता, इसलिए हमारा ये स्टेटमेंट गलत हो गया। पूछा क्या है, फाइंड आउट द करेक्ट की बात कर रहा है। A motor neuron along with the muscles fibre connect to it constitute a troponin tropomyosin complex. ये कह रहा है कि एक प्रेरक न्यूरॉन तथा इसे जुड़े पेशी रस्सी एक ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन का गठन करते हैं। नहीं, ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन अपनी एक प्रोटीन है, इस गठन नहीं करते। फिर कह रहा है myosin protein contain ATPase enzyme activity, बिल्कुल सही है बच्चों, जब पेशी कॉन्ट्रैक्ट होती है तो यहाँ पर एटीपेज एंजाइम पाया जाता है, इसकी एक्टिविटी यहाँ पर संपन्न होती है और हमें ऊर्जा मिलती है, तो इसलिए हमारा ये क्या करेक्ट आंसर हो गया। तो ये भी एक बहुत ही उम्दा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 120 देखें, मैच दी फॉलोइंग, इसका मिलान कीजिए। मिलान वाले क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ कई कंसेप्ट इसके द्वारा हम सीख लेते हैं। तो इसमें देखिएगा मिलान कॉलम एक दे दिया, कॉलम दो दे दिया, ए में लंग, बी में लेंस, सी में लीडिंग सेल और डी में कैनाल ऑफ स्लीम, ये पढ़ लीजिएगा। फिर पहले इसको पढ़ ले, ए में कैटरेक्ट, इरिथ्रोपोइसिस, ग्लूकोमा और अस्थमा दे दिया यहाँ। अब मैचिंग करनी है हमें, तो लंग्स देखिए, इसमें लंग्स की मैचिंग किससे होगी, अस्थमा से मैचिंग हो जाएगी, तो हमारा आज चार नंबर के साथ में मैचिंग है। हालांकि अस्थमा ध्यान रखें, अस्थमा ब्रोंकियोल्स और ब्रोंकाई से संबंधित डिजीज है, एक एलर्जन रोग है, लेकिन अब ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स नहीं दिया हुआ है, अस्थमा की बात कर रहा है, तो इससे प्रभावित कौन होगा, एक्चुअल में लंग्स तो प्रभावित होना ही है, तो हम क्या कहेंगे, लंग्स। इसके बाद में लेंस, लेंस किससे संबंधित है, तो यहाँ मोतियाबिंद रोग से संबंधित है, कैटरेक्ट से संबंधित है, जिसे रोग है तो हमारा लेंस एक नंबर से लीडिंग सेल है, टेस्टिज के अंदर पाई जाने वाली सेल है बच्चों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं। हमारा टेस्टिज, उसमें लीडिंग सेल होती है, लीडिंग सेल एलएच हार्मोन के प्रभाव से एंड्रोजन सीक्रेट करेगी। एंड्रोजन हार्मोन हमारे सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर को कंट्रोल करती है, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन भी कर रहा है। लीडिंग सेल का जो एंड्रोजन है ये बोन मेरो में जाके इरिथ्रोपोइसिस को प्रमोट कर रहा है, इरिथ्रोपोइसिस करवाता है, आरबीसी फॉर्मेशन भी करवा रहा है। और एंड्रोजन केवल मेल में होता है, इसलिए मेल के अंदर आरबीसी के नंबर फीमेल की अपेक्षा करते ज्यादा होते हैं। क्यों? क्योंकि मेल के अंदर एंड्रोजन है और इरिथ्रोपोइसिस करवा के और ज्यादा आरबीसी बनाता है। इसी कारण मेल में आरबीसी के नंबर 50 लाख से 55 लाख पर क्यूबिक और फीमेल के अंदर 45 से 50 लाख पर क्यूबिक एमएम आरबीसी के नंबर होती है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पर बना। तो मेरा मन ये कह रहा है कि ये क्वेश्चन यहाँ पर 22 के अंदर ये क्वेश्चन आएगा इस कंसेप्ट से। तो इस प्रकार से लीडिंग सेल को हम मिला लेंगे 2 से, और फिर बचा canal of Schlemm. Canal of Schlemm में हमारी आई के डायग्राम में प्रदर्शित है, यहाँ ये डायरेक्ट नेम नहीं है लेकिन आई के अंदर प्रदर्शित है। कैनाल ऑफ स्लीम क्या कर रहा है, ये जो एक्वस चैम्बर होता है कॉर्निया और लेंस के बीच में, ये हमारा कॉर्निया है, ये लेंस है, इसके बीच में जो एक्वस चैम्बर है, यहाँ पर जो सीलियरी बॉडी है, यहाँ पर ये कैनाल ऑफ स्लीम है। ये क्या करेगा, ये जो भी अपशिष्ट द्रव्य एक्वस ह्यूमर है उसको यहाँ पर एग्जिट कर रहा है आई से, आई से एग्जिट कर रहा है, जिससे प्रेशर मेंटेन रहता है। अब मान लो केला, कैनाल ऑफ स्लीम अवरुद्ध हो जाए, अवरुद्ध हो जाए तो इसके अंदर ये द्रव्य बढ़ जाएगा, और द्रव्य बढ़ जाएगा तो एक रोग हो जाता है, उस रोग को बोलते हैं ग्लूकोमा रोग। ध्यान रखने, थोड़ी सी एनसीईआरटी को एक्सटेंड किया है ये, लेकिन क्योंकि डायग्राम में ये बात मेंशन है तो ग्लूकोमा इससे संबंधित है। तो हमारा 3 नंबर है, यह हो जाएगा 4 1 2 3, देख लिए 4 1 3 2 नहीं, 4 1 2 3, ऑप्शन नंबर 2 हमारा करेक्ट आंसर है। तो ये क्वेश्चन नंबर 120 में हमारा यहाँ पर ऑप्शन नंबर 2 है वो यहाँ करेक्ट आंसर बनता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 121 में नेक्स्ट हम देखें, 121 नंबर जो क्वेश्चन है वो भी फिर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के साथ में यहाँ पर आएगा। इसमें देखिएगा एक्सक्रीशन से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। ये क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है इसमें कि नीचे दिया गया आरेखीय मेलपीजियन काय का चित्र है, निम्नलिखित भागों में ए बी सी डी को पहचानिए और इनके बारे में सही विकल्प का चयन कीजिए। डायरेक्ट एनसीईआरटी में ऐसा दे रखा है, तो हम इसमें पहचान लेंगे ए क्या है, ए बच्चों अफरेंट है, बी क्या है, बी बच्चों इफरेंट है, सी क्या है बोनवेन कैप्सूल है, डी क्या है पीसीटी है। या तो ए अफरेंट सही, बी इफरेंट सही, सी बोमेन कैप्सूल सही, डी प्रोक्सिमल ट्यूब, ये बात सही है, तो मे बी ऑप्शन नंबर एक हमारा आ जाएगा। ए दूसरे में कह रहा है इफरेंट, तो गलत हो गया। फिर इस तीसरे में इफरेंट, ये गलत हो गया। चौथे में कह रहा है अफरेंट ठीक है, इफरेंट ठीक है, लेकिन ग्लोमेरुलस नहीं है, इसलिए गलत हो गया। तो हमारा ऑप्शन नंबर है एक है हमारा करेक्ट आंसर है। डायरेक्ट एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन NEET के अंदर पूछे जाते हैं, तो हम ऐसे कंसेप्ट से इस प्रकार से सीख सकते हैं। फिर 122 नंबर क्वेश्चन फिर एक्सक्रीशन का है, which of the following is not a site of the reabsorption of the water. पानी का कहाँ अवशोषण नहीं होगा? तो पूरे नेफ्रॉन में केवल एक भाग है जहां जल का अवशोषण नहीं होता है, वो क्या है? Henle loop. Henle loop की भी दो भुजा है, कौन सी? एक आरोही भुजा, एक अवरोही भुजा, एक डिसेंडिंग लिम्ब और एक असेंडिंग लिम्ब। तो असेंडिंग लिम्ब है उसके अंदर पानी का अवशोषण नहीं होगा, तो हमारा ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, तो ये ध्यान रखें यहाँ। इसके बाद में 123 के अंदर which of the which sequence is correct of the male reproductive organs. Male reproductive organs के अंदर करेक्ट सीक्वेंस कौन सी है? तब देखिए हम टेस्टीज की बात करें, ये हमारे अंदर टेस्टीज है, यहाँ पर सेमिनिफेरस ट्यूब है, सेमिनिफेरस ट्यूब के साथ में यहाँ एक और पतली संरचना है, ये बच्चों पतली संरचना है, इसका नाम दे दिया गया ट्यूबुली रेक्टाई। ये ध्यान रखें ट्यूबुली रेक्टाई एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। ये ट्यूबुली रेक्टाई एनसीईआरटी की थ्योरी में डायरेक्ट नहीं लिखा हुआ, ये शब्द ऐसा है जो थ्योरी में नहीं लिखा हुआ, लेकिन डायग्राम को बड़े ध्यान से जूम करके हम देखें इसके डायग्राम को, तो भी यहाँ पर ट्यूबुली रेक्टाई इसके अंदर नजर आता है, इसलिए ये एक बढ़िया क्वेश्चन बन जाता है। तो ट्यूबुली रेक्टाई के बाद में आ जाता है रेटे टेस्टिज, रेटे टेस्टिज के बाद में आ जाता है वासा इफरेंसिया, इसके बाद में यहाँ पर आ जाता है एपिडिडाइमस, और इसके बाद में वास डिफरेंशिया। ये हमारा एक क्रम है इसके जुड़ने का। तो हम कहेंगे रेटे टेस्टिज, ठीक है, मान लिया रेटे टेस्टिज, उसके बाद में वास डिफरेंस नहीं आता, गलत हो जाता है। रेटे टेस्टिज के बाद वास डिफरेंस आएगा। फिर कह रहा है ट्यूबुली रेक्टाई, उसके बाद में रेटे टेस्टिज सही है, फिर वास डिफरेंस नहीं आता है, इफरेंसिया आता है, इसलिए गलत हो गया। फिर कहता है tubuli recti, rete testis, vas efferentia, vas deferens नहीं आएगा, एपिडिडाइमस आएगा, इसलिए गलत हो गया। फिर कह रहा है tubuli recti, rete testis, vas efferentia, epididymis, vas deferens and urethra. तो ये हमारा चार नंबर ऑप्शन है, करेक्ट हो जाएगा। इसमें एक वर्ड मैंने एक्स्ट्रा डाला है, एक्स्ट्रा इसलिए नहीं है, एक्स्ट्रा आपको एक्स्ट्रा लग रहा है, कौन सा? ट्यूबुली रेक्टाई है, ये थ्योरी में नहीं लिखा हुआ। ये जो टेस्टिज का टीएस का जो डायग्राम दे रखा है, जो मेल रिप्रोडक्टिव डायग्राम दे रखा है, उसको जब जूम करते हैं तो ये संरचना आपको दिखाई देगी। इसलिए ये शब्द मैं आपको याद करवाना चाहता हूं कि ट्यूबुली रेक्टाई या टेस्टिज का एक पार्ट है, और सेमिनिफेरस नलिकाएं डायरेक्ट यदि किसी में खुलती है तो ट्यूबुली रेक्टाई में खुलती है, और उसके बाद में रेटे टेस्टिज आता है। डायरेक्ट हमारे अंदर हम पढ़ते हैं डायरेक्ट सेमिनिफेरस नलिका रेटे टेस्टिज में खुलती है। तो मैं ये शब्द आपको बताना चाह रहा था क्योंकि ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट शब्द बन जाता है कि ये किससे संबंधित है, तो इसलिए आपको याद रखना है, इसको तैयार करना है। ये इसे आप ऐसा ना समझे कि एनसीईआरटी में नहीं है, एनसीईआरटी के डायग्राम में है, वहां से ये शब्द उठाया है। ओके बच्चों, तो हमारा आंसर नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद में नेक्स्ट हम देखें क्वेश्चन नंबर है एक सौ चौबीस है। एक सौ चौबीस फिर हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। एक सौ चौबीस से जनन तंत्र से संबंधित है, रिप्रोडक्शन से संबंधित है और फीमेल रिप्रोडक्शन से संबंधित है। Read the following four statement है, हम चार स्टेटमेंट दे रखे हैं उनको पढ़ेंगे। फिम्ब्री अंडोत्सर्ग के बाद अंड के संग्रहण में सहायता करती है। फिम्ब्री अंडोत्सर्ग की घटना के बाद में अंडाणु को, ओवम को यहाँ पर कलेक्ट कर रही है, तो हमारा स्टेटमेंट कलेक्ट है यहाँ पर। फिर कह रहा है uterus open into the vagina, uterus से ये पियर शेप्ड यूट्रस है, इसकी ये सर्विक्स है, सर्विक्स आगे किसमें ओपन हो रही है, इस वेजाइना की हो रही है, इसलिए हमारा ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। Inner glandular layer of the uterus is called endometrium. Endometrium की थ्री लेयर है ऐसे, एक एपिमेट्रियम, मायोमेट्रियम और एंडोमेट्रियम है। तो इनर लेयर की बात कर रहा है तो ये भी हमारा एक करेक्ट स्टेटमेंट है। The last part of oviduct is ampulla. यहां पर हम ओविडक्ट की बात करें तो यहां पर इस्थमस, इसके बाद में एम्पुला, इसके बाद में इन्फंडिबुलम, इसके बाद में फिम्ब्री, ये चार पार्ट है। ये कह रहा है the last part of the oviduct, oviduct का लास्ट पार्ट कौन सा है, एम्पुला नहीं, इस्थमस है, इसलिए हमारा स्टेटमेंट गलत हो गया ये। तो कितने, how many of the above statement are correct, कितने स्टेटमेंट इसमें सही है, तो आंसर होगा तीन स्टेटमेंट, पहले तीन स्टेटमेंट आपके सही है, तो answer number one, option number one आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। तो फिर एक इंपॉर्टेंट है यहाँ कंसेप्ट हम सीख लेते हैं। फिर इसके बाद में एक सौ पच्चीस नंबर हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। फिर रिप्रोडक्शन से संबंध रिलेटेड ये क्वेश्चन है, इसमें कह रहा है कि the correct sequence of the spermatogenic stage leading to the formation of sperm in a mature human testis. तो एक मानव वृषण में शुक्राणु बनते हैं, उसका सही क्रम क्या है? तो सही क्रम की बात करें मानव के अंदर है जो शुक्राणुओं का फॉर्मेशन होता है उनमें सही क्रम बात की है। तो पहले कह रहा है ये पहला ऑप्शन कह रहा है स्पर्मेटोगोनिया, सही है, स्पर्मेटोगोनिया से स्पर्मेटिड बनता है, बात सही है। यहाँ पर स्पर्मेटोसाइट बनता है, तो ये बात एक गलत हो गई। गलत इसलिए हो गई कि ये पहले आता है, ये बाद में आता है, तो क्रम गलत हो गया यहाँ पर। फिर कह रहा है स्पर्मेटोसाइट, स्पर्मेटोगोनिया नहीं, स्पर्मेटोगोनिया पहले बनेगा तो ये क्रम गलत हो गया। स्पर्मेटोगोनिया और स्पर्मेटोसाइट ये बात सही है, स्पर्मेटिड भी सही है, स्पर्म भी सही है, तो हमारा आंसर नंबर तीन में भी सही हो जाएगा। स्पर्मेटिड से स्पर्मेटोसाइट से स्पर्मेटोगोनिया नहीं, ये गलत हो जाएगा। तो हमें इस तरीके से ये गैमेटोजेनेसिस का क्वेश्चन है और इसकी जो सीक्वेंस है वो हमें ध्यान रखनी है, इसी एक क्वेश्चन पूछा गया, तो इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर तीन है ये हमारा क्या है, राइट आंसर है।
इसके बाद में 126 number, under ZIFT procedure zygote और embryo with up to eight blastomere can be transfer to. ZIFT प्रक्रिया में जाइगोट जो है उसकी आठ कोशिकीय स्तर तक भ्रूण को किसमें स्थानांतरित करते हैं? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, आठ कोशिकीय स्तर तो फैलोपियन ट्यूब में और आठ के बाद में यूट्रस के अंदर करते हैं। तो इसमें आठ तक पूछा है तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? तीन नंबर आंसर हमारा सही है यहाँ। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है एक सौ सत्ताईस में देखें यहाँ, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक सौ सत्ताईस डायरेक्ट एनसीईआरटी का यहाँ क्वेश्चन है। ये कह रहा है कि कौन से कारक मानव स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं? इन्फेक्शन प्रभावित करता है, साइलेंट म्यूटेशन ये हमारी एनसीईआरटी में नहीं है इसलिए ये प्रभावित नहीं करता। लाइफ स्टाइल प्रभावित करती है, जेनेटिक डिसऑर्डर प्रभावित करते हैं। एक नंबर, तीन नंबर और चार नंबर, एक तीन चार कहां पर है इसके अंदर? तो ऑप्शन नंबर वन है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। डायरेक्ट क्वेश्चन है बच्चों, इसमें गलत पूछ ले तो साइलेंट म्यूटेशन है वो यहाँ स्वास्थ्य को प्रभावित नहीं करता, ये स्पीशीज को प्रभावित करता है ये, तो इसलिए कौन म्यूटेशन, ये ध्यान रखना। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर कह सकते हैं। तो मानव स्वास्थ्य में जनरली ये तीन पॉइंट यहाँ पर दे रखे हैं। Then next हम देखें एक सौ अट्ठाईस नंबर देखें तो choose the correct statement from the given below. यहाँ H I V and hepatitis are the bacterial disease, ये नहीं है, गलत है ये बात। The causative H I V retrovirus enter killer T lymphocyte है, नहीं H I V T H में एंटर करता है इसलिए गलत हो गया, करेक्ट चयन करना है। Mutation increase production of the telomerase in the cancer cell, ध्यान रखिए बच्चों ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ इस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है। ये बात गलत, ये बात गलत, सही क्या? Mutation increase the production of telomerase in the cancer. हमारा जो गुणसूत्र है, हमारा जो क्रोमोसोम है, इस क्रोमोसोम में यहाँ पर एक टीलोमरेज स्ट्रक्चर टीलोमियर होता है। इस टीलोमियर को मेंटेन रखने का काम कौन करता है? ये म्यूटेशन। कौन ऑन्कोजीन बदलने के बाद में टीलोमरेज एंजाइम की एक्टिविटी बढ़ जाती है, जिसके कारण सेल नियोप्लास्ट के रूप में, नियोप्लाज्म के रूप में और एक यंग सेल बनी रहती है जिसमें इमोर्टिलिटी नहीं होती है, मोर्टे जो सेल डेथ नहीं होती है, अपोप्टोसिस इसके अंदर नहीं होता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बनती है। तो हमारा आंसर हो जाएगा थर्ड। ये कह रहा है contact inhibition is the property of cancer, नहीं, ये जनरल सेल का करेक्टर है कॉन्टैक्ट इनहिबिशन। कैंसर सेल क्या करती है? कॉन्टैक्ट इनहिबिशन है, वो करेक्टर लॉस हो जाता है इसमें, loss of the contact inhibition. और एक और हो जाता है एंजियोजेनेसिस की घटना भी इसमें होती है। तो हमारा आंसर इसमें थर्ड है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट हम देखें एक सौ उनतीस number, identify the type of neural Natural selection by reading the given statement है। फिर बच्चों इवोल्यूशन का एक क्वेश्चन है और इस कंसेप्ट पर मेरे को ऐसा लग रहा है कि क्वेश्चन ये या इस कंसेप्ट पर आएगा। ये क्या कह रहा है, इस प्रकार के वर्ण में मध्यमान सदैव परिवर्तित होती है। मतलब ये ग्राफ का क्वेश्चन है। यहाँ पर ये हमारे पास में एक ग्राफ बनाए यहाँ पर, तो ये मान लो हमारे पास में ग्राफ है, इसमें तीन स्टेज है, ये ऐसी स्टेज है तीन, A stage, B stage, C stage. एक नॉर्मल पॉपुलेशन की बात कर रहा है। इसमें कह रहा है कि इस प्रकार के वर्ण में मध्य मान परिवर्तित हो जाता है। मान लो कोई भी ऐसा प्रेशर आया जिसमें मध्य मान है वो बदल गया। इसके बाद में कह रहा है ये परिवर्तनशील वातावरण में लागू होता है, बिल्कुल सही है। ये एक पराकाष्ठा मान और मध्य मान पर उपस्थित सदस्यों को विलुप्त करता है। It eliminate the one extreme value and average value, meaning एक ये वैल्यू भी खत्म हो गई, ये भी खत्म हो गई, तो क्या बढ़ गया यहाँ पर ग्राफ हमारा क्या बन गया, इस प्रकार से ग्राफ बन गया। ये वैल्यू ए खत्म, बी खत्म, सी बढ़ गया, तो एक डायरेक्शन में सिलेक्शन हो रहा है। इस सिलेक्शन को हम कहेंगे डायरेक्शनल सिलेक्शन। तो हमारा थर्ड आंसर है वो यह करेक्ट होगा। तो एक ग्राफिकल डाटा का क्वेश्चन पूछा गया और बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना। इस प्रकार का क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है तो हमारे लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन जाता है। इवोल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन था। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 130 डायरेक्ट क्वेश्चन है। यहाँ पर it is estimate that more than a percent of the world livestock population is in India and China, but there the contribution of the world from farm produce in only B, identify A and B given statement. तो ये हम यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट देखते हैं। ये कह रहे हैं कि चाइना और इंडिया के अंदर पशुधन बहुत ज्यादा है, पशुधन ज्यादा है लेकिन प्रोडक्शन कम है यहाँ पर। तो कितना यहाँ पर प्रोडक्शन बताया गया है यहाँ पर, तो 70 और 25 पे ध्यान रखना। इसमें इंडिया और चाइना के अंदर पशुधन जो बताया गया है 70 और 70% और प्रोडक्शन क्या है 25%। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है यहाँ। इसके बाद में 31 नंबर क्वेश्चन, कौन सा एक आर्थ्रोपोडा से संबंधित नहीं है, which of the following not a belong to Arthropoda. तो जॉइंटेड अपेंडेज है, प्रेजेंस ऑफ रेडुला नहीं है, मोलस्का का करेक्टर है, थ्री पेयर ऑफ लेग ये है, प्रेजेंस ऑफ विंग ये भी है, तो नहीं है तो पूछा है ऑप्शन नंबर 2 है आपका इसमें करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद में 132 में हम देखें यहाँ, match column 1 with the column second and select the correct option from the code given below. इसमें कुछ एनिमल दिए गए हैं, साइक्लोस्टोमेट, एवी, ट्यूनिकेट, बेलेनोग्लासस, ऑस्टिकथीज। ये किससे संबंधित है? साइक्लोस्टोमेट यहाँ पर एग्नेथा है 3 नंबर से, इसका मीनिंग है ए का 3 यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है। फिर एवीज किससे संबंधित है? एवीज का है, एवीज का मीनिंग यहाँ इसमें हम कहेंगे टेट्रापोडा से, 4 नंबर, 2 का मीनिंग 4, 2 का मीनिंग यहाँ पर देखिए बी, बी किससे संबंधित है? टेट्रापोड से। टेट्रापोड यहाँ पर कौन सा है?
पांच नंबर से हो रही, टेट्रापोड पांच नंबर है, दो का पांच ये हो गया। फिर कहते हैं ट्यूनिकेट से, ट्यूनिकेट्स बच्चों किसको कहेंगे, हम साल्पा को कहेंगे। ट्यूनिकेट्स यहाँ पर यूरोकॉर्डेटा से, तो तीन का मीनिंग दो, तीन का मीनिंग यहाँ पर दो, तो हमारे पास में ऑप्शन नंबर थर्ड है वो करेक्ट आंसर होगा, इससे हम यहाँ पर समझ सकते हैं। इसके बाद में 133 नंबर कह रहा है read the following A and D statement, junction या टिश्यू का क्वेश्चन है क्या, ये कह रहा है कि tight junction help to stop substance from the leaking across a tissue, जो कह रहा है दृढ़ संधि पदार्थों को ऊतक से बाहर निकलने से रोकती है, बिल्कुल सही बात है, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। फिर कह रहे हैं adhering junction perform cementing to keep neighbouring cell together, आसंजी संधियां पड़ोसी कोशिकाओं को एक दूसरे से जोड़ने का काम करती है, ये बात भी सही है। या the simple epithelium consist of two or more layer and has protective function, protective तो करता है लेकिन सिंपल तो एक सिंगल लेयर से बना होता है, इसलिए हमारा सी गलत हो गया, सी गलत हो गया। डी कह रहा है columnar epithelium is made of the single layer of the flat cell with irregular boundary, तो स्तंभाकार उपकला एक चपटी कोशिकाओं के पतले स्तर से बनता है और जिसके किनारे अनियमित होते हैं, तो ये हो सकता है यहाँ पर। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन नंबर 133 में बच्चों यहाँ पर बात करें तो आपसे पूछे कि कितने स्टेटमेंट इसके यहाँ पर गलत है और कितने यहाँ पर सही है यहाँ, तो ये कितने सही है, तो यहाँ पर स्टेटमेंट ए और स्टेटमेंट बी दो सही है, सी गलत है और डी गलत है। ध्यान रखें सी और डी दोनों ही गलत है, तो हमारा आंसर दो स्टेटमेंट हो जाएगा, आंसर नंबर तीन है यहाँ पर सही हो जाएगा। तो 133 नंबर है क्वेश्चन में, आंसर नंबर है तीन हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से तीन का मीनिंग टू स्टेटमेंट था, तो थर्ड गलत है और फोर्थ गलत है, या कोलमनर एपिथेलियम की जगह स्क्वेमस एपिथेलियम होता तो इरेगुलर बाउंड्री यहाँ पर बनती, इसलिए हमारा ये समझ सकते हैं। फिर हमारे पास टिश्यू का एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, diagram of the connective tissue in given here, identify the example of this diagram. एक सामने डायग्राम दे रखा है, किसका है आपको ये देखना है ये, तो ये टेंडन और लिगामेंट, टेंडन और पायामीटर, टेंडन का तो है पायामीटर हमारे ब्रेन की स्ट्रक्चर है इसलिए उसका नहीं है, लिगामेंट और पायामीटर ये भी नहीं है, पायामीटर ड्यूरामीटर ब्रेन का पार्ट है इसलिए नहीं है, तो हमारा ऑप्शन नंबर एक है, ये हमारा क्या हो गया यहाँ पर करेक्ट आंसर हो गया यहाँ। तो ये बच्चों ध्यान रखना। फिर इसके बाद में 135 नंबर लैक्टियल टेक पार्ट इन, बहुत ही इंपॉर्टेंट और सिंपल सा क्वेश्चन है। लैक्टियल टेक पार्ट इन, लैक्टियल का मीनिंग है कि हमारी जो इंटेस्टाइन है, इंटेस्टाइन के अंदर जो विलाई है, विलाई में लिम्फेटिक वेसल्स आती है, वो लिम्फेटिक वेसल्स ऑब्जर्व करेगी फैट का, फैट का ऑब्जर्व करेगी तो यहाँ पर मिल्की अपीयरेंस होती है, उसको हम कहते हैं लैक्टियल वाहिनियां। तो लैक्टेट डाइजेशन ऑफ मिल्क नहीं, absorption of fatty acid and glycerol correct answer हो जाएगा, डाइजेशन ऑफ लैक्टिक एसिड नहीं, अब्जॉर्प्शन ऑफ प्रोटीन, तो हमारा सेकंड नंबर आंसर है, तो ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। इसके बाद में 135 से हमारा क्लियर हुआ क्वेश्चन नंबर है। फिर 136 वाला क्वेश्चन देखें। अब सेक्शन बी की बात करें, थोड़ा सा सेक्शन बी है, वो कंसेप्चुअली यहाँ पर क्वेश्चन बनता है, थोड़ा सा लेंदी भी बन जाता है इसमें, तो इससे थोड़ा सा मैचिंग का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। Match the item given the column first and column second है, choose the correct option. Rennin R E double N I N, not R E N I N, R E double N I N किससे संबंधित है? रेनिन मिल्क से संबंधित है, तो मिल्क प्रोटीन से संबंधित है, तो तीन नंबर। एंटेरोकाइनेज एंजाइम सक्रिय करता है ट्रिप्सिनोजन को, तो चार नंबर। ऑक्जेंटिक सेल बच्चों किससे संबंधित है? अमाशय, अमाशय में एचसीएल सीक्रेट कर रहा है, ऑक्जेंटिक सेल सीक्रेट करती है। यहाँ पर इंट्रिंसिक फैक्टर, इंट्रिंसिक फैक्टर का काम है विटामिन बी बारह अवशोषण करना, तो ऑक्जेंटिक सेल यहाँ पर है, इससे संबंधित है एक नंबर से। फ्रुक्टोज क्या है? एक शर्करा है बच्चों, इसका अवशोषण किससे होता है? फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट या सुसाध्य परिवहन के द्वारा होगा, तो इसके लिए यहाँ पर दो हो जाएगा, तीन चार एक दो, तीन चार दो गलत, तीन चार एक दो, ऑप्शन नंबर चार हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो ये डाइजेशन का एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को समझ सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट है एक सौ सैंतीस, which one is correct regarding function of thyroid gland. Endocrine gland की बात आ गई है, क्या थायराइड से संबंधित इसके अंदर क्या है? तो हम थायराइड की बात करेंगे तब देखिएगा stimulation of calcium absorption by the digested food, नहीं पीटीएच काम करता है ये, अंतर के अंदर पीटीएच हार्मोन कैल्शियम अवशोषण को बढ़ाता है। और कौन बढ़ाता है? कैल्सीट्रायोल बढ़ाता है। कैसे बढ़ाता है? किडनी के द्वारा यहाँ पर बढ़वाता है। किडनी का काम भी कैल्शियम अवशोषण को बढ़ाना होता है, ध्यान रखने है। किडनी यदि नहीं हो तो कैल्शियम का अवशोषण कम हो जाएगा, तो कैल्शियम मेटाबॉलिज्म प्रभावित होता है। सप्रेशन ऑफ आरबीसी फॉर्मेशन, कौन? थायराइड ग्लैंड सप्रेस नहीं करती आरबीसी को, थायराइड ग्लैंड बढ़ाता है, ध्यान रखें। तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत, ये भी गलत, ये पूछा है correct. Maintenance of water and electrolyte balance, बिल्कुल सही बात है बच्चों। फास्ट प्लियो इरेक्शन, प्लियो इरेक्शन का मीनिंग हमारे रोम का खड़ा हो जाना, एपिनेफ्रिन का काम है ये, प्लियो इरेक्शन एपिनेफ्रिन का काम है, इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा क्या है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो ये एक इंपॉर्टेंट है, एक सौ सैंतीस, एक सौ अड़तीस क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट उम्दा क्वेश्चन है, ध्यान रखिए। ये एक सौ अड़तीस नंबर है, यहाँ ईसीजी से रिलेटेड है। ईसीजी इसमें टी वेव का मार्क की गई है, P Q R S T के बारे में पूछा है कि टी क्या काम कर रही है, किसे दर्शाता है टी के द्वारा। तो हम कहेंगे यहाँ T wave end of ventricular diastole, ventricular diastole, end of ventricular diastole ना वेंट्रिकुलर से रिलेटेड कॉन्ट्रैक्शन से रिलेटेड पी वेव है यहाँ। एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल बिल्कुल सही है, वेंट्रिकुलर सिस्टोल का एंड होना, वेंट्रिकुलर डायस्टोल का प्रारंभ होना, इससे यहाँ संबंधित है ये, ध्यान रखें बच्चों। यहाँ रिपोलराइजेशन वर्ड भी हम काम में ले सकते हैं, रिपोलराइजेशन ऑफ द वेंट्रिकुलर और end of the depolarisation of the ventricular, ऐसे भी कह सकते हैं। तो हमारा ये बात सही हो जाएगी, ये भी गलत है, ये भी गलत है, तो ऑप्शन नंबर टू हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद में एक सौ उनचालीस नंबर में देखिए फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, which one of the following option is correct for the blood vessel supplying to an organ and nature. तो बच्चों यहां पर देखिए एक तरफ ऑर्गन, इस ऑर्गन को कौन कौन सी रक्तवाहिनियां और कैसा रक्त यहां पर सप्लाई करती है। तो हार्ट है, हार्ट को सप्लाई कोरोनरी आर्टरी करती है, बात सही है, लेकिन ऑक्सीजनेटेड होता है, न कि डीऑक्सीजनेटेड, गलत। लंग को सप्लाई यहां पर करता है पल्मोनरी आर्टरी करती है, लेकिन डीऑक्सीजनेटेड करती है, इसलिए गलत। स्मॉल इंटेस्टाइन है, इसको सप्लाई हिपेटिक वेन नहीं करती है, हिपेटिक वेन लीवर को करती है, इसलिए यह गलत हो गया। लीवर है, इसको सप्लाई करती है यहाँ पर हिपेटिक आर्टरी, और कौन सा ऑक्सीजनेटेड, एग्जैक्ट हमारा आंसर क्या हो जाता है बच्चों, फोर्थ नंबर आंसर हो जाता है। थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है तो ध्यान रखना, इस प्रकार के क्वेश्चन की भी पूरी पॉसिबिलिटी यहाँ पर बनती है आने की। बच्चों क्वेश्चन नंबर 140 की हम बात कर रहे थे, 140 नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर कह रहा है bulk of the carbon dioxide release from the body tissue into the blood is present into form of है। तो इवोल्यूशन सॉरी रेस्पिरेशन से रिलेटेड ये क्वेश्चन बनता है। यहाँ इसके अंदर यहाँ पर बताया गया है कि बल्क ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड का प्रवाह है कैसी होगा। तो हमने कार्बन डाइऑक्साइड को पढ़ा है, कार्बन डाइऑक्साइड का प्रवाह तीन फॉर्म में होता है। एक फॉर्म में यहाँ पर एच टू सी ओ थ्री के फॉर्म में, एक फॉर्म में यहाँ पर है कार्ब एमिनो कंपाउंड के रूप में, एक फॉर्म में यहाँ पर एच सी ओ थ्री आयन के रूप में। तो सत्तर परसेंट इसी फॉर्म में यहाँ पर प्रवाहित हो रही है। ये कहाँ बनता है? ये आरबीसी में बनता है। ये कहाँ से प्रवाहित हो रहा है? प्लाज्मा के अंदर। तो कार्ब एमिनो कंपाउंड के रूप में नहीं, bicarbonate in blood plasma and RBC. तो ये हमारा यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा। फ्री सी ओ टू नहीं, ये नहीं, तो टू नंबर आंसर नंबर टू है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर select the correct matching of type of the joint with the example in human skeleton है। एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट है, जिसमें टाइप ऑफ जॉइंट की बात की है और एग्जांपल्स की बात की है। कार्टिलेजिनस जॉइंट है वो कहाँ होता है? Between frontal and parietal lobe, इसकी बोन के बीच में, ये स्कल की बोन है, यहाँ फाइब्रस जॉइंट होता है, इसलिए ये क्या है यहाँ पर रॉन्ग हो जाएगा, ये यहाँ पर करेक्ट नहीं है। कौन ये? फिर कह रहा है पाइवट जॉइंट कहाँ होता है? बिटवीन थर्ड और फोर्थ सर्वाइकल वर्टिब्री, नहीं पाइवट जॉइंट माने यहाँ होता है, लेकिन सेकंड वर्टिब्री है वहां पर एटलस और सेकंड टिपिकल वर्टिब्री के बीच में यहाँ पर है, इसलिए ये रॉन्ग है। यहाँ हिंज जॉइंट का होता है, हिंज जॉइंट यहाँ पर between humerus and pectoral girdle की बात कर रहा है। ये तो ह्यूमरस है और ये पेक्टोरल गिर्डल, यहाँ पर बाल एंड सॉकेट जॉइंट होता है, इसलिए हमारा रॉन्ग हो गया। ग्लाइडिंग जॉइंट यहाँ पर होता है, कलाइयों के बीच में ग्लाइड, यहाँ ग्लाइडिंग होता है, तो इसको हम बोलते हैं कार्पल्स, कार्पल्स। तो ये बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट आंसर है। इस तरीके से हम बोन का जॉइंट का एक क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है और ये आने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो एक एक क्वेश्चन बच्चों यहाँ से बिल्कुल ऐसे एक्सट्रैक्ट करके निकाला गया है और इन क्वेश्चन को आप रट लीजिए, इनके कंसेप्ट को आप रट लीजिएगा, इनको एक बार रीड कर लीजिएगा तो आपके एग्जाम में बहुत बड़ा फायदा इससे मिल जाएगा आपको। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 142, glucose is reabsorb in the nephron. तो देखिएगा रीअब्जॉर्ब ग्लूकोज का नेफ्रॉन में वापस कहाँ होता है, तो ये संपूर्ण ग्लूकोज और संपूर्ण एमिनो एसिड हमारे पीसीटी में रीअब्जॉर्ब होता है, एक्टिवली होता है। ये रट लें आप, ध्यान रखें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहा है। तो एक्टिवली इन पीसीटी तो हमारा ऑप्शन नंबर 2 है, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक्टिवली बाय डीसीटी गलत, पैसिवली बाय एचएल गलत, पैसिवली बाय पीसीटी गलत, तो ऑप्शन नंबर 2 है हमारा करेक्ट आंसर है। 143 बच्चों एक बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और मैं भी आप सब अच्छा करोगे। तो ये क्या कह रहा है, identify of A and B. एक डायग्राम दे रखा है एनसीईआरटी में, डायग्राम मेंशन है ए और बी। ए क्या है पूछा है और इसके फंक्शन रिलेटेड पूछा है। ए एक ट्रोफोब्लास्ट लेयर है जो प्लेसेंटा बनाएगी, बी आईसीएम है, इनर सेल मास है, एम्ब्रियोब्लास्ट भी कहते हैं इसे, जो आगे भ्रूण का डिफरेंशिएशन, विभेदन और कह सकते हैं कि एक बेबी का फॉर्मेशन है, एक फिटस का फॉर्मेशन इसी आईसीएम से होगा। तो यहां पर कह रहा है कि trophoblast attach to the endometrium की बात कर रहा है। यहाँ एंडोमेट्रियम को अटैच कौन करेगा, ट्रोफोब्लास्ट, सही बात है। Inner cell mass differentiated at embryo, embryo में डिफरेंशिएटेड होगा, ये बात सही है। Trophoblast cell differentiated at embryo गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। ऑप्शन नंबर 1 सही है। 3 मेसोडर्म, मेसोडर्म कह रहा है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। तो यहाँ पर डायरेक्ट आंसर मिल रहा है, 1 नंबर आंसर आपका क्या है यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो बिल्कुल एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल है और एनसीईआरटी में डायरेक्ट इस तरीके के क्वेश्चन दे रखे हैं और एग्जाम में आजकल यही ट्रेंड है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैं यहाँ तक होप कर सकता हूँ कि ऐसे क्वेश्चन को आप दोगे। यहाँ पर बायोलॉजी आपको 360 बटे 360 देगी। जैसे जैसे हम दंगल के द्वारा क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं तो निश्चित तौर पे हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है और हम बहुत आगे निकलेंगे, हम, हम इस हिंदुस्तान में बहुत आगे निकल जाएंगे। आप देखना 17 तारीख को हम देखेंगे इस बात को। तो आगे हम चलें यहाँ नेक्स्ट देखें क्वेश्चन नंबर 144 की बात करें, ये भी एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। 144 नंबर क्वेश्चन है हमारे एप्लीकेशन बायोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है, तो जिसमें एंटीबॉडी की स्ट्रक्चर दे रखी है और उसके बारे में कहा कि आइडेंटिफाई Identify the marking of A, B, C and D in figure given below and select the correct option. तो इसमें हम देखेंगे यहाँ आइडेंटिफाई की बात कर रहा है तो क्या ए क्या है, ए एंटीजेनिक साइट है, बी क्या है लाइट चेन है, सी क्या है हेवी चेन है, डी क्या है डाइसल्फाइड बॉन्ड है, ये हमें पता है यार। तो ए एंटीजेनिक साइट, तो ये तो गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, एंटीजेनिक बाइंडिंग साइट सही है। बी देखिए क्या है लाइट चेन सही है, सी क्या है हेवी चेन, हेवी चेन सही है, डी क्या है डाइसल्फाइड, ये सही है। तो ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवालीस है, इसमें ऑप्शन नंबर तीन हमारा क्या है करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर बता सकते हैं। उसके बाद में एक सौ चौवालीस के अंदर देखें कि tiger cat and wombat are the example of. फिर एक एवोल्यूशन का बहुत अच्छा क्वेश्चन है, हमारी एनसीईआरटी क्लास ट्वेल्थ के अंदर एक डायग्राम दे रखा है, मार्सुपियल जो एनिमल है उनकी एडेप्टिव रेडिएशन का एक डायग्राम दे रखा है। यहाँ मार्सुपियल, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल है, उसकी एडेप्टिव रेडिएशन में यहाँ पर आता है कि कैसे एनिमल है वहां पर टाइगर कैट और वॉम्बेट are. तो ये एक डाइवर्जेंट इवोल्यूशन भी है और एक यहाँ पर एडेप्टिव रेडिएशन का भी है, तो बोथ वन एंड थ्री यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो ये एक फिर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया। तो यहाँ पर बोथ वन एंड थ्री मतलब फोर नंबर ऑप्शन है आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है। फिर आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस से, ये भी बच्चों इस प्रकार की गलती हम कर देते हैं कई बार। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस कह रहा है experimental verification of the chromosome theory of inheritance was done by. Chromosomal theory genetics का क्वेश्चन है, इसको क्रोमोसोमल थ्योरी को दिया किसने, सटन एंड बोवेरी ने दिया, ओके। लेकिन इसका एक्सपेरिमेंटल प्रूफ किसने किया, ये यहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर दिया। तो एक्सपेरिमेंटल प्रूफ देखिए मॉर्गन ने ड्रोसोफिला मेलेनोगेस्टर पर कार्य करके किया। मॉर्गन ने लिंकेज एंड क्रॉसिंग ओवर को पर काम किया, ये वर्ड भी दिया। मॉर्गन ने सेक्स लिंकेज के बारे में भी बताया, जबकि स्ट्रूटवेंट ने क्रोमोसोमल मैप है वो सबसे पहले बनाया। तो ये तीन चार वैज्ञानिकों के नाम है, ऐसे क्वेश्चन यहाँ पर आ सकते हैं, तो इन पर आप फोकस रखें बच्चों, तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बन जाता है। इसके बाद में एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, which one does not show criss cross inheritance, ये भी मॉर्गन की दी गई बात है। तो क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस है वो कौन शो नहीं कर रहा, तो इसमें हम देखेंगे क्रिस क्रॉस का मीनिंग मेल से करेक्टर है फीमेल के अंदर, या फीमेल से करेक्टर मेल के अंदर, फिर फीमेल के अंदर, इस प्रकार का करेक्टर ट्रांसमिशन हो रहा है। पेडिग्री एनालिसिस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल करता है। तो कौन नहीं कर रहा है, हीमोफीलिया करता है, कलर ब्लाइंड करता है, eye colour of the Drosophila सबसे पहले इसी में डिस्कवर किया था, लिंकेज भी डिस्कवर की थी और लिंक जीन है वो आई कलर और मिनिएचर विंग का इन्होंने यहाँ पर डिस्कवरी की थी या लिंकेज में, तो एक ये भी लिंकेज शो कर रहा है। फिनाइल कीटोन्यूरिया एक ऑटोसोमल है, ध्यान रखिए सेक्स लिंक्ड नहीं है, एक ऑटोसोमल है, रिसेसिव डिजीज है, तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है ये। इसके बाद में 148 में हम देखते हैं pick out the correct statement है, तो करेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पर देखना है, सेक्स डिटर्मिनेशन से रिलेटेड ये क्वेश्चन है यहाँ, तब देखिएगा हम कहेंगे सही कथन को चुन की चुनिए। टिड्डा एक जेड ओ प्रकार के लिंग निर्धारण का उदाहरण है, इसमें नर में ए लिंग क्रोमोसोम के साथ जेड क्रोमोसोम एक युग्म बनाता है। 141 में जेड जेड प्रकार का लिंग निर्धारण हमें देखना है कि किसके अंदर होता है जेड जेड प्रकार का, तो जेड जेड प्रकार का बर्ड्स के अंदर होता है, ये बात कह रहा है ग्रास होपर का जेड जेड और जेड डब्ल्यू, तो गलत हो गया। In human male produce two different type of gametes and some gamete X chromosome and some with Y chromosome. यहाँ पर मेल की बात कर रहा है, करेक्ट स्टेटमेंट है। Female heterogametic occur in the birds, Z Z और जेड डब्ल्यू, कौन सी method? Z Z Z W, ये फीमेल है, ये हेटेरोगैमेटिक है, बर्ड्स के अंदर है, तो आपका correct statement. In fruit fly, fruit fly का mean Drosophila and cockroach female है ओनली एक्स क्रोमोसोम, तो ड्रोसोफिला में एक्स वाई और एक्स एक्स मेथड होती है, ये फीमेल है, ये कह रहा है कि केवल एक ही होता है, नहीं दो एक्स होता है, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत हो गया। तो सही स्टेटमेंट है आपका बी एंड सी, ध्यान रखिए सही स्टेटमेंट इसके अंदर क्या हो जाएगा, बी एंड सी स्टेटमेंट आपका करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। तो बी एंड सी कहाँ पाया, पाया जाता है, थर्ड ऑप्शन के अंदर बी एंड सी है, तो ये हम आंसर दे सकते हैं, ऑप्शन नंबर थर्ड है हमारा करेक्ट आंसर है। कौन से क्वेश्चन में, 148 नंबर क्वेश्चन में यहाँ पर है, 3 नंबर ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following pulmonary volume and क्या कह रहा है, pulmonary volume and pulmonary capacities are can not be measure by the spirometer. एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम टीवी, ईआरवी, आईआरवी, आरवी ये वॉल्यूम है, इसके बाद में आईसी, ईसी, एफआरसी, वीसी, टीएलसी ये कैपेसिटीज है। इनका मेजरमेंट करते हैं, हमारी अंदर वायु अंदर जा रही है, कितनी जा रही है, आ रही है, इनका मेजरमेंट एक यंत्र के द्वारा करते हैं, स्पायरोमीटर के द्वारा। लेकिन ध्यान रखिए बच्चों, आरवी का मेजरमेंट स्पायरोमीटर के द्वारा नहीं होता, और आरवी का नहीं होता तो एफआरसी का भी नहीं होता, क्योंकि एफआरसी ईसी प्लस आरवी बन रही है यहाँ पर, तो इसके द्वारा नहीं होता। तो हमारे पास में ये मेजरमेंट ध्यान रखिए, हालाँकि एनसीईआरटी में ऐसा ये वर्ड नहीं लिखा हुआ है, लेकिन एनसीईआरटी यहाँ पर इन वॉल्यूम और इन कैपेसिटीज के बारे में बता रही है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि बियॉन्ड दी एनसीईआरटी ये क्वेश्चन बनता है, या आरवी और एफआरसी दो ऐसे वॉल्यूम है जिसमें आरवी इन्वॉल्व हो, टीएलसी में भी इन्वॉल्व है यहाँ पर आरवी, तो जहां जहां आरवी इन्वॉल्व है उनका मेजरमेंट हम नहीं कर पाते हैं। किसके द्वारा? स्पायरोमीटर के द्वारा। इसके लिए दूसरी यंत्र, दूसरी क्रिया का उपयोग हम यूज करते हैं। तो हमारे पास में इसका ऑप्शन हो जाएगा टू नंबर है, इसका करेक्ट आंसर है। इसके बाद में फिर लास्ट एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ, two most important property of the malignant tumour. Malignant tumour एक खतरनाक ट्यूमर है, डेंजरस ट्यूमर है जिससे डेथ पॉसिबल है। इसके दो करेक्टर क्या है? मेटास्टेसिस, ध्यान रखिए, एक तो होता है मेटाजेनेसिस। मेटाजेनेसिस का मीनिंग हो गया करेक्टर किसका है? पॉलिप और मेडुसा ओबिलिया का करेक्टर है, जो पहले बताया था आपको। तो मेटाजेनेसिस एक होता है, मेटास्टेसिस ये है कैंसर से रिलेटेड है, अब नॉर्मल अनकंट्रोल्ड ग्रोथ है ऑफ the cell, जिसको हम कहेंगे मेटास्टेसिस। इसके साथ में एंड एंजियोजेनेसिस, ये भी करेक्टर है। एंजियोजेनेसिस का मीनिंग है कि मान लो यहाँ कोशिकाओं का एक समूह बना, ये समूह बना तो इसको एनर्जी देने के लिए क्या है, ये ब्लड वेसल्स है, ये फूड देने के लिए यहाँ से जा रही है। अब इसके अंदर यहाँ ये ब्रांचिंग आ जाएगी, ये ब्रांचिंग आ जाएगी, ब्रांचिंग को हम कहेंगे angiogenesis, branching of the blood vessels is called angiogenesis. तो ऐसी ब्रांचिंग सेल को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवा रही है, जो एक करेक्टर है किसका, इसे मेलिग्नेंट ट्यूमर का करेक्टर है इसमें, जिसे ज्यादा से ज्यादा ब्लड, ज्यादा से ज्यादा न्यूट्रिशन इस सेल को मिले, और जो नॉर्मल सेल है इस कारण है उसको न्यूट्रिशन कम मिलेगा, कम मिलेगा तो वो सेल कमजोर होती जाएगी और ये सेल बढ़ती जाएगी और हमारे अंदर ट्यूमर बन जाएगा। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट करेक्टर है। मेटास्टेसिस है बट कॉन्टेक्ट इनिबिशन इसका करेक्टर नहीं है, नॉर्मल सेल का है। मेटास्टेसिस है लेकिन अपोप्टोसिस किसका करेक्टर है? अपोप्टोसिस का मीनिंग सेल डेथ, ध्यान रखें सेल डेथ। तो ये करेक्टर यहाँ पर नॉर्मल सेल का है। कैंसर सेल के अंदर सेल, यही तो एक प्रॉपर्टी है, कैंसर सेल के अंदर सेल की डेथ नहीं होती। मेटास्टेसिस है लेकिन यहाँ पर कंट्रोल्ड डिवीजन नहीं है, अनकंट्रोल्ड डिवीजन है, इसलिए हमारा एक ये ऑप्शन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एंजियोजेनेसिस वर्ड डायरेक्ट एनसीईआरटी में नहीं दे रखा, ध्यान रखिए, लेकिन बियॉन्ड दी ट्यूमर मैकेनिज्म है, इसमें ये वर्ड साथ में कई बार आ जाता है, इसलिए ये वर्ड सिखाना था आपको। एंजियोजेनेसिस का meaning formation of the blood vessels in the tumour cells, in the tumour से branching of the blood vessels, इसको हम एंजियोजेनेसिस कहेंगे। और जहां जहां इस प्रकार का ट्यूमर बनता है वहां ब्लड वेसल्स का क्लस्टर है वो बढ़ जाता है, तो इसी का नाम एंजियोजेनेसिस है। तो बच्चों इस प्रकार से 150 क्वेश्चन हमने पूरे किए हैं। तो I hope you are clear understand about the दंगल नंबर 6। और मैं फिर एक बार आपसे दुआ करता हूं बच्चों, भगवान से प्रार्थना करता हूं कि आपका बहुत सब कुछ अच्छा चल रहा है, बस आपका मन और मस्तिष्क का शांत रहे, और आपको सब कुछ आ रहा है, आपको 17 तारीख को सब कुछ आ रहा होगा, लेकिन आप शांति से हर क्वेश्चन को, हर बॉल को क्रिकेट की लैंग्वेज में अच्छी तरह खेलना है, हर क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरह करना है। तो मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि 200 के 200 क्वेश्चन आपको आएंगे, हमें केवल 180 क्वेश्चन सेलेक्ट करने हैं और 100% पेपर हम करके आएंगे। ये मैं हमारी मेहनत, हमारे टीम की मेहनत, हमारे बॉस की मेहनत, हमारे बॉस का मोटिवेशन, हम सब ने मिलकर जो काम किया है उससे हमें बिलीव है अपने आप के ऊपर और कि हमारे जो बच्चे हैं वो 17 तारीख को बहुत अच्छा करेंगे, बहुत अच्छा करेंगे और एक हिंदुस्तान का वो रिजल्ट लेके आएंगे जो आज तक नहीं लिया है। Thank you. जय CLC, जय।